असालिए यू फैंज मैं उसर फ्राज और यू वाचिंग टेक काउंटर लगता है पॉप अप सेलफी कैमरा स्टाइल बहुत पॉपुलर जा रहा है इसलिए स्मार्टफोन कंपनीज अपने आने वाले हर फोन ने इसे लाना चाहती है पहले ओपो, वीवो, रेड्मी, रेल्मी बलके सैंसंग भी अपने एक फोन को इसी स्टाइल में पेटेंट करवा चुका तो ओपो जो के पाकिसान में एक फेमस ब्रैंड बन चुका अपने आने वाले नए नए फोन ओपो की 3 जिसकी स्पेसिफिकेशन कंफर्म हो चुकी यही पॉप अप सेलफी कैमरा लेकि आने वाला है फोन के की फीचर्स में पॉप अप सेलफी कैमरा, स्नेप डेगन 710 का चिपसेट और इन सक्रीन फिंगरप्रिंट सैंसर शामिल है इसके इलावा 6.3 इंच का एमोलेट डिस्प्लेय, फूल एजडी प्लेस रेजलूशन जहां प जीप्यो मिलेगा एंजीनो 616 का और साथ में 6GB और 8GB RAM के दो अलग लग वेरियंट जहां पे 128GB इंटरनल स्टोरिज लगाई गई है, फोन के रेर साइट पे डूल AI बेस्ट कैमरा जहां पे मेन कैमरा 16 मेगा पिक्सल जबके 2 मेगा पिक्सल डेप सेंसर लगाया गया है, और फ्रंट पे 16 मेगा पिक्सल का मोटराइजड पॉप अप सेलफी कैमरा जो के इस फोन की मेन अटेक्शन है, इसके इलावा 5.0 ब्लुटूथ कनेक्टिविटी, 2.0 माइक्रो यूएस्बी बोर्ट, 3.5 mm आर्डियो जैक और 9.0 एंडॉइड के साथ में, और बैटरी यहां प और जून के एंड तक हम इस फोन को एक्सपेक्ट कर सकते हैं, और पाकिस्तान में यह फोन 40,000 के करीब करीब एक्सपेक्टेड है, तो इस प्राइस में अगर इसको लाँच किया जाता है, और इन सक्रीन, फिगपिन सेंसर, पॉप अप सेलफी कैमरा और स्नैप डैगन 710, यकीनी तोर पे यह अपने प्राइस टैक के सभी फोन को काफी टफ टाइम दे सकता है, तो आपको यह फोन कैसा लगा और कौन सी स्पेसिकेशन ज़्यादा अट्रेक्टिव लगी, मुझे नीचे कमर्स सेक्शन में जरूर बताना, बस आज के वीडियो में इतना ही, वीडि अबस्क्राइब नहीं किया तो जरूर करने, आपसे मुलाकात होगी नेक्स वीडियो में, अस्सलाम अलेकुम।